नमस्कार, मैं हूं आदित्य कुमार और आप देख रहे हैं NOOK POST. SushantSinghRajput के मामले में mumbai police पर लगातार सवाल खड़े हो रहे हैं। लोग यही संदेश जता रहे हैं कि mumbai police महाराष्ट्र सरकार के इशारे पर काम कर रही है और सुशांत के मामले में सबूत को मिटाने की कोशिश कर रही है। लेकिन इस बीच एक ऐसे इंसान के बयान ने पूरे देश में खलबली मचा दिया है जो कि खुद mumbai police होने का दावा कर रहा है। दोस्तों, मैं वो Video आपको पूरा नहीं दिखा सकता हूं क्योंकि ये कंटेंट का मसला हो सकता है, लेकिन ये इंसान खुद को mumbai police बता रहा है और कह रहा है कि हम महाराष्ट्र सरकार के दबाव में काम कर रहे हैं। और उस, उन्होंने साफ तौर से Video में कहा है कि sushant singh rajput की हत्या हुई है और दो ऐसे शख्स का उन्होंने नाम लिया है जिस पर वो आरोप लगा रहे हैं कि वो लगातार पुलिसकर्मियों पर दबाव बना रहे हैं कि इस मामले को दबाने की कोशिश करो, उजागर बिल्कुल भी मत करो। जी हाँ, suraj pancholi और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के बेटे aditya thackeray पर वो पुलिस वाला ये आरोप लगा रहे हैं कि उनके दबाव में हमें काम करना पड़ रहा है और उन्होंने साफ तौर से कहा है कि हत्या में इन दोनों का भी हाथ हो सकता है। दोस्तों, हम इस Video की पुष्टि नहीं कर सकते हैं। हो सकता है कि वो इंसान mumbai police का आदमी हो, लेकिन जिस तरीके से वो बातें बता रहा है, दावे के साथ कह रहा है, हमारा चैनल इस पर पुष्टि बिल्कुल भी नहीं कर सकता है क्योंकि इंटरनेट पर बहुत सारी खबरें और बहुत सारे लोग वायरल होने के लिए इस तरह का काम कर सकते हैं, लेकिन पूरी तरीके से इसको हम कट नहीं कर सकते हैं क्योंकि हो सकता है कि ये इंसान mumbai police का आदमी हो। दोस्तों, जिस बात का अंदेश, अंदेशा था, जिस बात का डर था, वही हुआ। लोग यही कह रहे थे कि mumbai police दबाव में काम कर रही है और सुशांत मामले को दबाने की कोशिश कर रही है और इस Video से भी साफ होता हुआ दिख रहा है, इंसान अपने ब्लर चेहरे में अपना नाम भी नहीं बता रहा है, लेकिन ये खुलासे कर रहा है कि सुशांत का मर्डर हुआ है, मुझे दबाव में डालकर काम करवाया जा रहा है, इस मामले को रफा दफा करने के लिए कहा जा रहा है। दोस्तों, हम तो यही चाहते हैं कि इस पूरे मामले में जल्दी से cbi जांच हो और sushant singh rajput का कातिल बेनकाब हो जाए। और मुझे यही लग रहा है कि sushant singh rajput के मामले में जो एक इंसान पुलिसकर्मी होने का दावा कर रहा है और कह रहा है कि हमें दबाव में काम करना पड़ रहा है, हो सकता है कि ये सच हो। ये तो जांच के बाद ही पता चलेगा, लेकिन cbi जांच के बाद ये भी पता चलेगा कि sushant singh rajput का असली कातिल कौन है। दोस्तों, आप इस Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि sushant singh rajput को न्याय दिलाने में हमारी मदद हो सके। इस Video को लाइक कीजिए, आगे के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। नमस्कार।